तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं functions ofmanagement की। ये भी हमारा nature and significance of management का एक टॉपिक है, राइट। functionsofmanagement होता क्या है और कौन-कौन से हमारे functionsofmanagement है वो हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जिसने भी अभी तक प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी हैं उनको देख लेना। मैंने प्रीवियस वीडियो में मैंने मीनिंग कवर कर दिया है मैनेजमेंट का, इफ़ेक्टिवनेस और एफिशिएंसी में क्या डिफरेंस है वो भी मैंने कवर कर लिया है, कैरेक्टरिस्टिक क्या है, इंपॉर्टेंस क्या है और most important level of management क्या है और दूसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है हमारा nature of management क्या है। ये सब मैंने क्या इन सब की मैंने वीडियो बना चुकी है, ठीक है। जिसने भी अभी तक वीडियो नहीं देखी देख लेना, वरना आपको यहाँ पे इस वीडियो में कुछ समझ में नहीं आएगा, राइट। तो हम बा-, बात कर लेते हैं यहाँ पे आज functionsofmanagement की। जो हमारा functionsofmanagement है, हमारे जो मैनेजमेंट के फंक्शन हैं वो कितने होते हैं, पाँच होते हैं, ठीक है। हमारे कितने मैनेजमेंट के फंक्शन होते हैं, पाँच फंक्शंस होते हैं मैनेजमेंट के। तो पहला फंक्शन हमारा क्या है, प्लानिंग, और दूसरा फंक्शन हमारा क्या है, ऑर्गेनाइजिंग, फिर है स्टाफिंग, फिर है डायरेक्टिंग, फिर है कंट्रोलिंग। ये हमारा क्या है, सीक्वेंस में फंक्शन है। जो एक मैनेजमेंट है वो किस तरह से फंक्शन करता है, पहले प्लानिंग होती है मैनेजमेंट के अंदर, फिर हमारे यहाँ क्या होती है, ऑर्गेनाइजिंग होती है, फिर हम क्या करते हैं, स्टाफिंग करते हैं, फिर हम क्या करते हैं, डायरेक्टिंग, और then हम क्या करते हैं, कंट्रोलिंग करते हैं, ठीक है। आप इसको आगे पीछे नहीं लिख सकते, इसको हम एकदम क्या करते हैं, अरेंज करके लिखते हैं। तो अब मैं बात करूं पहले प्लानिंग फंक्शन की। जो हमारा प्लानिंग है वो होता क्या है, जो प्लानिंग है वो हमारा क्या है, फर्स्ट फंक्शन है किसका, मैनेजमेंट का, राइट। जो प्लानिंग है वो हमारा फर्स्ट फंक्शन है मैनेजमेंट का। और जो हम प्लानिंग है, प्लानिंग कहता क्या है, प्लानिंग ये कहता है कि जो भी हमें करना है, जो भी हमें करना है, किस तरह से करना है, कब करना है और कौन उसे करेगा, ठीक है। ये सब हमें कौन बताता है, प्लानिंग बताता है, ठीक है। प्लानिंग हमें क्या डिसाइड करता है, प्लानिंग हमें ये बताता है कि what to do, how to do and who is going to do it. Clear हो रही है बात। इसका मतलब ये क्या होता है, ये प्लानिंग होता है। और प्लानिंग हमारा क्या है, फर्स्ट फंक्शन है मैनेजमेंट का। बात क्लियर हो रही है। सबसे पहले कोई भी मैनेजमेंट, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन होती है वो सबसे पहले क्या करती है, प्लानिंग करती है। जब तक तो आप प्लानिंग नहीं करोगे तब तक आप क्या नहीं कर पाओगे, आप डिसाइड नहीं कर पाओगे कि कौन क्या चीज़ करेगा, राइट। पहले हम क्या करते हैं, एक इमेजिनेशन करते हैं, एक प्लान करते हैं। प्लान करने के बाद, प्लानिंग करने के बाद हम दूसरा जो हमारा फंक्शन है, जो सेकंड फंक्शन है आफ्टर प्लानिंग, हमारा जो से-, सेकंड फंक्शन है वो क्या है, ऑर्गेनाइजिंग है। जो भी हमने प्लान किया है, जो भी हमने प्लान किया अब उसका क्या बनाया जाता है, स्ट्रक्चर बनाया जाता है कि हमने प्लान तो कर दिया कि हमने एक बिजनेस खोलना है, पर उस बिजनेस के अंदर हमारी कितने ब्रांचेस होगी, उस बिजनेस के अंदर हम कौन-कौन से डिपार्टमेंट रखने वाले हैं, उस डिपार्टमेंट के अंदर कौन-कौन रहेगा, ठीक है। हम यहाँ पे जो ऑर्गेनाइजिंग है, ऑर्गेनाइजिंग में हम क्या करते हैं, स्ट्रक्चर बनाते हैं, राइट। स्ट्रक्चर बनाते हैं। यहाँ पे हम ये डिसाइड करते हैं कि डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटीज़ कैसे कैसे की जाएगी, राइट। हम कौन कौन सी एक्टिविटीज़ करने वाले हैं ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, ठीक है, और किस तरह से की जाएगी, ठीक है। यहाँ पे ये भी देखा जाता है कि कितने बंदे हमें चाहिए होंगे, ठीक है। यहाँ पे ये भी देखा जाता है कि यहाँ पे रिलेशन क्या रहेगा हमारा, किसका रिलेशन, सुपीरियर और सबॉर्डिनेट का। सुपीरियर मतलब सीनियर और सबॉर्डिनेट का मतलब जूनियर, राइट। सुपीरियर और सबॉर्डिनेट के बीच जो रिलेशन होगा वो भी कहाँ डिसाइड किया जाता है, ऑर्गेनाइजिंग में ही डिसाइड किया जाता है। तो मतलब बेसिकली मैं बोलूँ तो यहाँ पे जो ऑर्गेनाइजिंग है, ऑर्गेनाइजिंग में हम मोटा मोटा हम क्या कर रहे हैं, डिपार्टमेंट्स के बारे में सीख रहे हैं और रिलेशन के बारे में सीख रहे हैं। किसके रिलेशन के बारे में, सुपीरियर और सबॉर्डिनेट के रिलेशन के बारे में। क्या बात क्लियर हो रही है? इतनी बात क्लियर हो गई तो मैं तीसरे फंक्शन की तरफ बढ़ता हूँ। तीसरे फंक्शन की बात करूँ तो तीसरा फंक्शन हमें कहता है जो स्टाफिंग है, ये हमारा क्या है, तीसरा फंक्शन है। स्टाफिंग फंक्शन ये कहता है जो भी तुमने डिपार्टमेंट्स बनाए थे, आपने जो भी डिपार्टमेंट्स बनाए थे अभी ऑर्गेनाइजिंग फंक्शन में, ठीक है, जो भी आपने डिपार्टमेंट्स बनाए थे, अब उनके अंदर हमें क्या करना पड़ेगा, उनके अंदर अब हमें क्या करने पड़ेंगे, उनके अंदर हमें वर्कर्स रखने पड़ेंगे, उनके अंदर हमें क्या रखने पड़ेंगे, इंडिविजुअल्स रखने पड़ेंगे। इंडिविजुअल्स मतलब पर्सन रखने पड़ेंगे, राइट। उनके अंदर हम क्या करते हैं, इंडिविजुअल्स को रखते हैं, ठीक है। जितनी भी हमारी वो खाली डिपार्टमेंट्स हैं उनको हम क्या करते हैं, भरना स्टार्ट करते हैं कि कौन कहाँ पे काम करेगा। मैंने बोला कि हमारे पास तीन डिपार्टमेंट थे, परचेज डिपार्टमेंट, सेल्स डिपार्टमेंट और मार्केटिंग डिपार्टमेंट। जो मार्केटिंग में अच्छा होगा उसको हम मार्केटिंग डिपार्टमेंट में रखेंगे, ठीक है। जो सेल्स में अच्छा होगा उसको हम सेल्स डिपार्टमेंट में रखेंगे, ठीक है। और जो परचेज, परचेज में अच्छा होगा उसको हम क्या करेंगे, परचेज डिपार्टमेंट में रखेंगे। इतनी बात क्लियर हो रही है। तो हम क्या करते हैं, जो खाली पोस्ट है, खाली पोस्ट है वहाँ हम क्या करते हैं, हम वहाँ उनको क्या करते हैं, फुलफिल करते हैं, ठीक है। इंडिविजुअल्स को रख के हम क्या करते हैं, उन पोस्ट को फुलफिल करते हैं। तो कहीं ना कहीं जो हम, हम स्टाफिंग के अंदर हम क्या करते हैं, सही बंदे को, सही पर्सन को हम क्या करते हैं, सही पोजीशन में रखते हैं और सही टाइम पे रखते हैं। इतनी बात क्लियर हो रही है। हम सही बंदे को सही पोजीशन में सही टाइम पे रखते हैं। सही पोजीशन का मतलब है कि सही डिपार्टमेंट में, राइट। इतनी बात क्लियर हो रही है। स्टाफिंग हमें क्लियर हो चुका है। स्टाफिंग के अंदर हम रिक्रूटमेंट के बारे में पढ़ेंगे, सिलेक्शन के बारे में पढ़ेंगे, ट्रेनिंग के बारे में पढ़ेंगे और डेवलपमेंट के बारे में पढ़ेंगे। ये हम आगे वाले चैप्टर, आगे आने वाले चैप्टर्स में पढ़ेंगे। पहला हमारा भी नेचर एंड Significance है, पहले उसको क्लियर करेंगे, उसके बाद हम प्रिंसिपल्स ऑफ management, फिर हम बिजनेस इन्वायरमेंट को क्लियर करेंगे, फिर जाके हम क्या करते हैं, सारे के सारे फंक्शन एकदम डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। जितने भी आप ये फंक्शंस पढ़ रहे हो इनका एक अलग-अलग चैप्टर है, तो उनको हम क्या करेंगे, उनको हम एकदम डिटेल में पढ़ेंगे। फिलहाल क्या आपको इतना पता होना चाहिए कि स्टाफिंग क्या है। स्टाफिंग एक ऐसी प्रोसेस है जहाँ पे हमें क्या करना पड़ता है, वैकेंट पोस्ट मतलब खाली, खाली पोस्ट को हमें क्या करना पड़ता है, भरना पड़ता है। और वहाँ पे हम किन को रखेंगे, उनको रखेंगे जो सही बंदा होगा, ठीक है ना, और जो उस पोस्ट के लायक होगा, जो जिसके अंदर उसके लिए क्या होगी, एबिलिटी होगी, ठीक है, जो उस पोस्ट में, उस पोस्ट के लिए उसके पास क्या होगी, वो एबिलिटी होगी, राइट, ठीक है, और सही टाइम पे हमें रखना पड़ेगा। तो स्टाफिंग हमें क्लियर हो चुका है। स्टाफिंग के मैं बात, बात करूँ, स्टाफिंग के बाद हमारा जो चौथा, चौथा फंक्शन है किसका, मैनेजमेंट का, वो हमारा क्या है, डायरेक्टिंग है, ठीक है। तो सबसे पहले हमने क्या किया, प्लान किया था, राइट। सबसे पहले हमने क्या किया था, प्लान किया था। प्लान करने के बाद हमने बोला कि अब हम क्या करते हैं, अब हम स्ट्रक्चर बनाना स्टार्ट करते हैं। स्ट्रक्चर हम जब बना रहे थे तो हम जितनी भी एक्टिविटीज़ कर रहे थे डिपार्टमेंट के अंदर, जितनी भी एक्टिविटीज़ कर रहे थे हम ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, उनको हम क्या कर रहे थे, लिख रहे थे, उनको हम क्या कर रहे थे, एक स्ट्रक्चर बना रहे थे, ठीक है। और साथ साथ हम ये कर रहे थे कि सुपीरियर और सबॉर्डिनेट के बीच क्या रिलेशन है वो भी हम कहाँ पे, कहाँ पे हम, कहाँ पे हम वो कर रहे थे, डिटरमाइन कर रहे थे, वो भी हम ऑर्गेनाइजिंग में ही डिटरमाइन कर रहे थे। उसके बाद हमने जब हमने स्ट्रक्चर बना दिया, स्ट्रक्चर बनाने के बाद अब हम क्या करने लग गए थे, पोस्ट को, वैकेंट पोस्ट को हम क्या करने लग गए थे, फुलफिल करने लग गए थे। किन के थ्रू, इंडिविजुअल्स के थ्रू। हम क्या कर रहे थे, इंडिविजुअल्स को रख रहे थे। इंडिविजुअल्स का मतलब होता है काम करने वाला, ठीक है, सुपीरियर सबॉर्डिनेट वर्कर्स कुछ भी हो सकता है। तो उनको हम क्या कर रहे थे, उनको हम ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो हमने वो डिफरेंट एक्टिविटीज़ बनाई है, वो डिफरेंट डिपार्टमेंट्स बनाए, उन पर हम क्या रख रहे थे, उन पे हम उन इंडिविजुअल्स को रख रहे थे। मतलब कहीं ना कहीं हम वैकेंट पोस्ट को क्या कर रहे थे, भर रहे थे, वैकेंट पोस्ट को भर रहे थे। पर उन वैकेंट पोस्ट के अंदर हम किसी को भी नहीं घुसा रहे थे, हम उनको घुसा रहे थे जो जिनके अंदर एबिलिटी थी, राइट, जिनके अंदर एबिलिटी थी उनको हम क्या कर रहे थे, उन वैकेंट पोस्ट में रख रहे थे। इतनी बात क्लियर हो गई थी। और जो हमारे स्टाफिंग है, स्टाफिंग के अंदर हमारा क्या क्या चीज़ आता है, रिक्रूटमेंट आता है, सिलेक्शन आता है, ट्रेनिंग और डेवलपमेंट भी आता है, राइट। इसके बाद जब हमारा इतनी चीज़ हो चुकी थी, यहाँ तक हमारे फंक्शंस हो चुके थे, तो उसके बाद क्या करता है एक ऑर्गेनाइजेशन, जो मैनेजमेंट है, मैनेजमेंट का जो चौथा फंक्शन है वो क्या है, डायरेक्टिंग है। और जो डायरेक्टिंग फंक्शन है, जो डायरेक्टिंग फंक्शन है, डायरेक्टिंग फंक्शन हमें ये कहता है कि जो ये डायरेक्टिंग फंक्शन है वो एक ऐसी प्रोसेस है जहाँ पे जिन इंडिविजुअल्स को, जिन सबॉर्डिनेट को हमने कहाँ रखा है, ऑर्गेनाइजेशन के अंदर रखा है, उनको अब हम क्या करते हैं, इंस्ट्रक्ट करते हैं, सुपरवाइज करते हैं, मोटिवेट करते हैं, लीड करते हैं, और उनके साथ हम क्या करते हैं, कम्युनिकेट करते हैं। बात समझना, डायरेक्टिंग एक ऐसी प्रोसेस है, डायरेक्टिंग एक ऐसा फंक्शन है मैनेजमेंट का जो हमें क्या बोलता है कि अपने सुपीरियर को इंस्ट्रक्ट करो, अपने सुपीरियर को कमांड दो, अपने सुपीरियर को क्या करो, सुपरवाइज करो, अपने सबॉर्डिनेट को क्या करो, इंस्ट्रक्ट करो, अपने सबॉर्डिनेट को क्या करो, सुपरवाइज करो। सुपरवाइज का मतलब होता है देखना, ठीक है, उनको देखो कि वो काम अच्छे से कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। उनको क्या करने का है, मोटिवेट करने का है। उनको मोटिवेट करेंगे तभी तो हमारा ऑर्गेनाइजेशन का गोल कंप्लीट होगा, राइट। और उनको लीड करो और उनको क्या करो, कम्युनिकेट करो, उनके साथ क्या करो, कम्युनिकेट करो। बात क्लियर हो रही है। तो डायरेक्टिंग में हम क्या करते हैं, जो भी हमने सबॉर्डिनेट, जो भी सबॉर्डिनेट हमने क्या बोलते हैं, स्टाफिंग में रखे थे, राइट। स्टाफिंग में जब हम वैकेंट पोस्ट के टाइम पे हमने जितने भी सबॉर्डिनेट रखे थे, अब उनको क्या करने का है, डायरेक्ट करने का है। डायरेक्ट का मतलब होता है बिजनेस स्टडीज़ में कि हमें क्या करना है, उनके साथ बातें करनी है, ठीक है, उनको अच्छे से बताना है कि हमारा ऑर्गेनाइजेशनल गोल किस तरह से आप कंप्लीट कर सकते हो, किस तरह से फुलफिल कर सकते हो। और जो हमें सबॉर्डिनेट को मोटिवेट करने की ज़रूरत पड़े तो हम उनको मोटिवेट भी करेंगे, उनको इंस्ट्रक्ट भी करेंगे, उनको लीड भी करेंगे। क्लियर हो रही है बात? और उनको क्या किया जाएगा, सुपरवाइज भी किया जाएगा, मतलब वो काम अच्छे से कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। इतनी बात क्लियर हो गई, डायरेक्टिंग आपको समझ में आ चुका है, ठीक है। तो इसके बाद मैं बात करूँ, इसके बाद हमारा जो लास्ट फंक्शन है वो लास्ट फंक्शन हमारा कौन सा है, कंट्रोलिंग है। कंट्रोलिंग फंक्शन ये हमारा मैनेजमेंट का लास्ट फंक्शन है, ठीक है ना। कंट्रोलिंग फंक्शन हमारा एक ऐसी प्रोसेस है, कंट्रोलिंग हमारी एक ऐसी प्रोसेस है जहाँ पे हम कंपेयर करते हैं एक्चुअल परफॉर्मेंस को विद स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस। क्या क्लियर हो रही है बात? जब हम एक्चुअल परफॉर्मेंस को स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस के साथ कन, वो कंपेयर करते हैं तो उसको हम क्या नाम देते हैं, कंट्रोलिंग नाम देते हैं। मैंने बोला मेरे सबॉर्डिनेट ने, मेरे सबॉर्डिनेट ने मुझे कहा था, मेरे सबॉर्डिनेट ने मुझे कहा था कि मैं आपको, या फिर हमारी जो ऑर्गेनाइजेशन थी, ऑर्गेनाइजेशन बोला में बोला गया था कि जो एक इंडिविजुअल्स है, एक काम करने वाला है, वो क्या करेगा, वो टेन प्रोडक्ट पर मंथ बनाएगा। क्या करेगा, टेन प्रोडक्ट, दस प्रोडक्ट हर महीने बनाएगा, ठीक है ना। ये किसने कहा था, ऑर्गेनाइजेशन ने कहा था। तो ऑर्गेनाइजेशन ने एक क्या कर दिया था, स्टैंडर्ड सेट कर दिया था, राइट, एक स्टैंडर्ड सेट कर लिया था। पर जो हमारा, जो हमारा इंडिविजुअल था उसने कितने बनाए, उसने कितने बनाए, उसने आठ बनाए। तो कहीं ना कहीं ये क्या होगी, एक स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस होगी जो क्या ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू क्या की गई है, सेट की गई है। और ये क्या होगी, जो इंडिविजुअल ने असल में जितना क्या किया है, प्रोडक्शन किया है, ये क्या होगी, ये होगी उसकी एक्चुअल परफॉर्मेंस। तो कहीं ना कहीं एक्चुअल परफॉर्मेंस को किसके साथ कंपेयर किया जाता है, स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस के साथ कंपेयर किया जाता है। उसके बाद देखिए आप यहाँ पे जो कितने की कमी आ गई है, कितने से कम बनाए इसने प्रोडक्ट, दो प्रोडक्ट इसने कम बनाए हैं। किसने, एक इंडिविजुअल ने, इंडिविजुअल ने दो प्रोडक्ट कम बनाया, तो इसी को नाम दिया जाता है डेविएशन। ये आप डिटेल में पढ़ोगे कहाँ, कंट्रोलिंग चैप्टर में। मैंने बताया आपको जितने भी ये फंक्शन है, सब फंक्शन का एक सेपरेट सेपरेट हमारा क्या है, एक चैप्टर है, और उसमें हमने बहुत डिटेल में जाना है। क्या क्लियर हो रही है बात? तो आज की वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही, ठीक है ना। जो आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो।